सभी लोग, स्वागत है आप सभी का अपनी क्लास में। और हम लोग स्टार्ट करते हैं। सीड टेक हम लोग पढ़ रहे थे, काफ़ी लंबा गैप हो गया इस बार क्लास के बीच में, कुछ हेल्थ इश्यूज़ की वजह से जो है काफ़ी समय से मैं क्लास नहीं ले पाया, पूरा एक हफ्ता हम लोग का ऐसे ही निकल गया। लेकिन अब हम लोग फिर से वापस आते हैं अपनी सीड टेक वाली क्लास पे, और जहाँ से हम लोग स्टार्ट किए थे, जहाँ हम लोग पिछली बार आपको छोड़े थे, वहीं से हम लोग स्टार्ट करते हैं। वायबिलिटी टेस्ट हम लोग को पढ़ना था, तो मैंने बेसिक एक जानकारी आपको दे दी थी सीड वायबिलिटी होता क्या है, बीज की जीवन क्षमता। ठीक है, seed viability is defined as a capacity of the seed. मैंने कहा क्या है, बीज की वह क्षमता, capacity of seed to remain capable of germination of some specific period of time. ठीक है, तो मैंने कहा कि बीज के जर्मिनेट होने की क्षमता, बीज की जीवन क्षमता है वो समझो। ठीक है, तो उसे हम वायबिलिटी कहते हैं। When the seed are dormant or very slow in germination, the rapid test is extremely useful. ठीक है, कहने का मतलब है हम लोग जैसे बीज हमारा जर्म अच्छे से अंकुरण कर रहा है कि नहीं, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, अगर अच्छे से जर्मिनेट कर रहा है तो ये सीड की वायबिलिटी है। ठीक है, अगर जर्मिनेशन में उसको क्या हो रहा है, स्लो जर्मिनेट कर रहा है, या तो बहुत स्लो जर्मिनेट कर रहा है, या फिर जर्मिनेट कर ही नहीं रहा है, डॉर्मेंट स्टेज में चला गया है, तो इसके लिए हम लोग वायबिलिटी टेस्ट कर लेते हैं। ठीक है, वायबिलिटी टेस्ट कर लेते हैं, जिससे हमको पता चल जाता है कि अच्छा बीज में जीवन क्षमता है या नहीं है। इस, इस प्रकार का पहला टेस्ट जो हम लोग अपनाते हैं दैट इज रिस्पिरेशन टेस्ट। भाई आप कोई जिंदा है या मर गया है तो आप उसके लिए क्या करते हैं, उसकी श्वासें चेक कर लेते हैं, इसे बोलते हैं श्वसन। ठीक है, श्वसन टेस्ट हमारा ये हो गया, रेस्पिरेशन टेस्ट हो गया। Respiration is an indication of life. मैंने कहा श्वसन क्या है, जीवन की पहचान है। ठीक है, लेकिन ये इसका टेस्ट करने का तरीका जो जर्मिनेशन का है, यानी जो हमारा रिस्पिरेशन है, इसको टेस्ट करना बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, इसलिए हम लोग रिस्पिरेशन टेस्ट को सामान्यतः अवॉइड करते हैं, नहीं यूज़ करते हैं। ठीक है, ये मेथड हमारा बेसिकली यूज़ नहीं किया जाता है, क्योंकि सीड की रिस्पिरेशन क्षमता को नापना बहुत कठिन काम है अपने आप में। ठीक है, इसलिए हम लोग रिस्पिरेशन को अवॉइड करते हैं, रिस्पिरेशन टेस्ट को अवॉइड करते हैं, नहीं यूजफुल में लेते हैं। सेकंड हमारा होता है इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी टेस्ट। ठीक है, <coughs> बीज को हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा सीड है, ठीक है, इस सीड को क्या करेंगे, डिस्टिल्ड वाटर में भिगोएंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, डिस्टिल्ड वाटर में क्या करेंगे, भिगो कर रखेंगे, और उसके बाद वहां पर उसकी इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी की जांच करेंगे। ठीक है, जो सीड हमारा भीगा हुआ था इस पानी में, डिस्टिल्ड वाटर में, इस पानी की हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी की जांच करेंगे, ईसी की जांच करेंगे। ठीक है, अच्छा, कंडक्टेंस में अगर बढ़ोतरी हो गई है, ठीक है, जैसे मान लो पहले नॉर्मल हमारा डिस्टिल्ड वाटर है, ठीक है, समझो जरा, मैं एक पेज ले लेता हूं तो आपको समझाने में आसानी रहेगी। समझो हमारा पहले एक, ये हमारा पानी है, ठीक है, इसमें क्या है, डिस्टिल्ड वाटर है। इसका हमने क्या किया, मान लो इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी मेजर कर लिया, ठीक है, इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस हमने मेजर कर लिया, विद्युत चालकता माप ली हमने इसकी। इसके बाद इसमें हमने क्या किया, फर्स्ट स्टेप में हमने इसकी ईसी निकाल ली, सेकेंड स्टेप में हमने इसमें सीड को डाल दिया, बीज को डाल दिया। बीज को डालने के बाद कुछ समय बाद जब हमने इस पानी की इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी चेक की, ठीक है, दोबारा फिर हमने इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी चेक की, अगर इस इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी में बढ़ोतरी हो जाती है तो ये वो ये बताता है कि बीज में मृत टिश्यूज पाए जाते हैं, ठीक है। यानी अगर ईसी बढ़ गया, ठीक है, ये ईसी इतना था और ये ईसी अगर बढ़ गया यहाँ पर, इसका मतलब है यहाँ पर डेड टिश्यूज ज्यादा हैं, ठीक है। डेड टिश्यूज की मात्रा जितना ज्यादा बढ़ जाएगा उस हिसाब से हम समझ जाएंगे कि अच्छा इतने ज्यादा इसमें डेड टिश्यूज है, ठीक है। अब यानी कहने का मतलब हमारे जो है मृत बीज क्या करते हैं, मृत बीज क्या करते हैं, मेटाबॉलिटिक या लीचिंग इनमें मृत बीजों में अधिक होगा और इससे क्या होगा, पानी की कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी, वाटर की कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी, ठीक है। और इस प्रकार से हमको समझ में आ जाएगा अच्छा जो हम सीड यूज कर रहे हैं उसमें डेड सीड का परसेंटेज कितना है, ठीक है। दूसरा मेथड हमारा हो गया इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी मेथड। तीसरे मेथड की अगर हम बात करें that is potassium permanganate, लाल दवा के नाम से जानते हो, के एम एन ओ फोर। क्या है, क्या होता है ये, के एम एन ओ फोर, ठीक है। इसे हम लोग लाल दवा के नाम से जानते हैं। इसका हम लोग यूज करते हैं सीड की वायबिलिटी के लिए, K M N O four. It is a qualitative test, क्या है, एक प्रकार का क्वालिटेटिव टेस्ट है। Find out whether seed are viable, increase in the proportion of dead seed, increase in the discoloration of the solution since the leaching from the living cell is very less. कहने का मतलब है पोटेशियम परमैंगनेट हमारा एक क्या है, एक प्रकार की क्वालिटेटिव टेस्ट है, एक प्रकार का गुणात्मक जांच है। इसमें अगर डेड सीड्स ज्यादा डालोगे पोटेशियम परमैंगनेट में तो क्या होगा, धीरे धीरे पोटेशियम परमैंगनेट का कलर बदलने लगेगा, पोटेशियम परमैंगनेट का कलर बदलने लगेगा और रंगहीन होने लगेगा धीरे धीरे। जो लाल दवा है रेड कलर की वैसे दवाई होती है, लेकिन व्हाइट होने लगेगी अगर डेड टिश्यूज ज्यादा होंगे तो, ठीक है। और ऐसी कंडीशन में हमको पता चल जाएगा कि भाई साहब पोटेशियम परमैंगनेट का कलर इसमें कम होता जा रहा है, इसका मतलब है यहाँ पर जो है डेड सीड की मात्रा ज्यादा है, ठीक है। तीसरा हमारा ये मेथड हो सकता है पोटेशियम परमैंगनेट से आप पता सक, चला सकते हो। चौथा हमारा है indigo carmine. Portion of dead seed is determined by the counting of number of stain. भाई साहब इंडिगो कैरामाइन में क्या करते हैं हम लोग, जो हमारे जितने भी हमारे डेड सीड होते हैं उसके रंग को पकड़ लेंगे, उसके स्टेन को पकड़ लेंगे और गिनकर प्रतिशतता निकाल लेंगे। यह हो गया हमारा indigo carmine test. Embryo culture, embryo में मतलब भ्रूण, तो भाई साहब बीज हमारा जर्मिनेट करेगा, सात से आठ दस दिन में उसमें भ्रूण आसानी से दिखाई देने लगेगा, तो जिसमें भ्रूण निकल आए वो जिंदा है, इसमें भ्रूण ना निकले वो डेड है। ये एम्ब्रियो कल्चर मेथड हो सकता है, सात से दस दिन इसमें समय आपका लग जाएगा, ठीक है। टेट्राजोलियम क्लोराइड टेस्ट जो कि आपका सर्वाधिक पूछा जाता है, सर्वाधिक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये एक प्रकार का बायोलॉजिकल टेस्ट है, tetrazolium chloride test, TZ test के नाम से हम लोग जानते हैं। एक प्रकार का बायोलॉजिकल टेस्ट होता है, या ऐसे कह सकते हो बायोकेमिकल टेस्ट होता है, ठीक है। बीजों की जीवन क्षमता जांच के लिए टेट्राजोलियम परीक्षण एक कम समय लेने वाला, यानी अल्प अवधि में पूर्ण होने वाला बेहतर जो है टेस्ट हो सकता है, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये कम समय लेता है इसलिए इंपॉर्टेंट है, और बेहतर भी है, काफ़ी सारी चीज़ों में अगर देखोगे तो बहुत बेहतर काम करता है, इसलिए हम लोग टीजेड को अपनाते हैं, टेट्राजोलियम टेस्ट को अपनाते हैं, टीजेड टेस्ट के नाम से इसे जाना जाता है, ठीक है। तो हमने कहा टीजेड के बारे में पहली बात हमने क्या कही, हमने कहा ये भाई साहब बायोकेमिकल टेस्ट है, ठीक है। बायोलॉजिकल भी कहीं कहीं लिखा रहता है, वैसे ज़्यादा सही शब्द होगा कि बायोकेमिकल टेस्ट है, ठीक है, क्योंकि केमिकल यूज करते हैं इसमें हम लोग। अच्छा, दूसरी खास बात इसमें हमने क्या बताई, इस ये कैसा है, अल्प अवधि में, यानी टाइम यहाँ पर जो है इस टेस्ट में हमको कम देना पड़ता है, कम समय में हमको बीज की जीवन क्षमता पता लग जाती है। कौन सा केमिकल इसमें हम लोग यूज करते हैं तो जरा देख लो, two three five triphenyl tetrazolium chloride, कौन सा यूज करते हैं, two three five, two three five कौन सा, triphenyl, triphenyl tetrazolium chloride, tetrazolium chloride, इसका हम लोग यूज करते हैं, या क्लोराइड के स्थान पर कहीं कई कई बार हम लोग ब्रोमाइड भी यूज कर लेते हैं, क्लोराइड या ब्रोमाइड दोनों यूज कर सकते हो आप। Two three five tetrazolium triphenyl tetrazolium chloride, इसका हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। अच्छा, यह रसायन हल्के पीले रंग का होता है। ये जो केमिकल है ये कैसा दिखता है हमको, ये केमिकल हमको दिखता है हल्का पीला नजर आता है, ठीक है। ये chemical two three two three five phenyl tri tetrazolium chloride, नाम याद कर लेना आता है, ठीक है। तो ये हमारा हल्का पीले रंग का होता है जो गुनगुने पानी में घुलनशील होता है, यानी हल्का पानी अगर गुनगुना कर दोगे, यानी हल्का सा टेम्परेचर बढ़ाओगे पानी का, तो उसमें घुल जाएगा ये। इस परीक्षण का सिद्धांत यह है कि जीवित जो हमारे जितने भी एम्ब्रियो होते हैं, एक विशेष रिड्यूसिंग एंजाइम इसमें पाया जाता है, ठीक है, एक विशेष रिड्यूसिंग एंजाइम पाया जाता है जो टेट्राजोलियम घोल के संपर्क में आने पर लाल रंग में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। हमने कहा सीड जो हमारा होगा, सीड जो हमारा होगा वो भी जीवित, जीवित सीड हमारा क्या करेगा, एक एंजाइम का स्रावण करेगा, एक एंजाइम निकालता है जो इस केमिकल के, इस केमिकल के संपर्क में आकर कैसा हो जाता है, रेड कलर का हो जाता है। ठीक है, कैसा हो जाता है, रेड कलर दे देता है, यानी एम्ब्रियो हल्का सा रेड कलर का हो जाएगा। ठीक है, अच्छा, बीज की जीवन क्षमता और बरकरार हो जाती है, बेहतर रहता है। परीक्षण में शीघ्रता लाने के लिए बीज को काट कर हम लोग यूज का यूज कर सकते हैं, नहीं सारे बीजों को काट कर नहीं, कुछ बीज को काट कर हम टेस्ट कर लेंगे परसेंटेज क्या है जीवित सीड्स की। ठीक है, अच्छा, और 40 से पच-, 45 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को बनाकर रखेंगे, 4 से 5 मिनट में यह तैयार हो जाएगा। 100 बीजों का परीक्षण कर लेंगे हम लोग 4 से 5 मिनट में, और इस तरीके से हमको परसेंटेज पता चल जाएगी कि अच्छा कितने परसेंट बीज जो है जीवित है इसमें, कितने परसेंट बीज हमारे डेथ कर गए हैं। ठीक है, तो ये हमारा टेट्राजोलियम टेस्ट करने का तरीका है। हमने कहा कितना seed are soaked in 0.5 to 2% solution of 235 triphenyl tetrazolium chloride. The viable और लिविंग सीड आर ब्राइट कलरेशन, हल्का सा डार्क रेड कलर देंगे ये, and the coloration become more intense in the embryo. Embryo के पास में बहुत ज्यादा डार्क लाल हो जाएगा। It may made quicker by the cutting kernel, अगर कट करके कर्नेल को करोगे तो बहुत शीघ्र हो जाएगा। Using vacuum and maintaining temperature 40 to 45 degree Celsius minute to complete the test of, uh, 100 kernel. 100 seeds का अगर आपको टेस्ट करना है तो 4 से 5 मिनट आपको लगेगा, बहुत ज्यादा। यहाँ से 4 से 5 मिनट गया, चलो मैं लिख देता हूँ, 4 से 5 मिनट लगेगा 40 से 45 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर में। ठीक है, चलो ये हमारा हो गया टीजेड टेस्ट जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हमारा गॉर्डेक्स टेस्ट है। इसमें भी हम लोग ट्राईफेनाइल टेट्राजोलियम ब्रोमाइड का ही यूज करते हैं, लेकिन ये गॉर्डेक्स टेस्ट हमारा क्या होता है, बस ये दवाई के स्थान पर ये पाउडर फॉर्म में हमको मिलेगा। ठीक है, पाउडर फॉर्म में हम लोग मिलेंगे तो ग्रॉडेक्स नाम से ये मार्केट में मिलता है, तो इसलिए ग्रॉडेक्स टेस्ट इसको कह देते हैं। कुछ खास है नहीं, टेट्राजोलियम ही है, बस वो पाउडर फॉर्म में है। ठीक है, चलो इसके बाद बात करें अगर हम सीड मॉइस्चर की। Germination occurs when the seed moisture is above 40 to 60 degree percentage, sorry 40 से 40 से 60% जब होगा मॉइस्चर तभी जर्मिनेशन बेहतर होगा। The moisture determination is seed is traditional bite test द्वारा आप माप सकते हो, इलेक्ट्रिक मॉइस्चर मीटर द्वारा माप सकते हो, इंफ्रारेड मॉइस्चर मीटर द्वारा माप सकते हो, ऑयल डिस्टिलेशन मेथड द्वारा माप सकते हो, द लैब ओवन मेथड द्वारा या कार्ल फिशर रीजेंट मेथड के द्वारा आप नमी को माप सकते हो। बीज की नमी को इन टेस्ट से मापा जा सकता है, जो कि खास इंपॉर्टेंट है नहीं, जो क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता नहीं है। इसके बाद हम बात करेंगे सीड डॉर्मेंसी की, बीज की सुसुप्तावस्था जिसे आप कहते हो, प्रसुप्तावस्था या सुसुप्तावस्था, दोनों नाम आप जानते रहे होंगे। डॉर्मेंसी क्या होती है? डॉर्मेंसी देखो सुषुप्तावस्था में श्वसन जो है, जो रिस्पिरेशन है, वो पूरे तरीके से रुक जाता है, ठीक है। मैं लाइन बाय लाइन आपको पढ़ के नहीं समझाऊंगा, मैं क्या उसके कहने का मतलब है वो आपको समझाता हुआ चलूंगा। सीड डॉर्मेंसी, ठीक है, क्या होता है? बीज की सुषुप्तावस्था, ठीक है। क्या होता है सुषुप्तावस्था? सुषुप्ता यानी सोना, ठीक है। अब ऐसे ये सो रहा है कि भाई साहब इसमें हमने कहा बीज की सुषुप्तावस्था का मतलब क्या है। पहले तो हमने कहा कि भाई साहब श्वसन पूर्णतः रुक जाता है या बहुत कम हो जाता है, पूर्णतः रुक जाता है या बहुत स्लो हो जाता है, ठीक है। या तो रुक जाए पूरे तरीके से या तो बहुत बहुत ही स्लो हो जाएगा, ठीक है। और रेस्पिरेशन क्वेसेंट बहुत अधिक हो जाएगा। अच्छा, रेस्पिरेशन क्वेसेंट यानी आर क्यू वैल्यू आप लोग पढ़े होगे अगर तो जानते होगे रेस्पिरेशन क्वेसेंट क्या होता है। ये हमारा ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का अनुपात है, ठीक है। तो चूंकि हमने कहा अनाक्सी श्वसन हो रहा है, ठीक है, अनाक्सी श्वसन का मतलब है ऑक्सीजन की उपस्थिति नहीं है, अनाक्सी श्वसन हो रहा है, ठीक है। चूंकि अनाक्सी श्वसन है तो इसका मतलब है आर क्यू वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। आर क्यू वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन जितना ले रहा है और सी ओ टू जितना ले रहा है उसका अनुपात, ऑक्सीजन जब यहाँ पर जीरो ही ले रहा है तो ये तो इन्फिनिट हो गया ना। अगर मान लो यहाँ पर बहुत थोड़ा सा ले भी रहा होगा तो भी कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज्यादा रहेगा, इसका मतलब आर क्यू वैल्यू हमेशा एक से ज्यादा आएगी। आर क्यू वैल्यू जब एक से ज्यादा आती है इसका मतलब वो बहुत अधिक है, ठीक है। तो अनाक्सी श्वसन हो रहा है, इसका मतलब R Q value, respiratory quotient बोलते हैं इसे, वो बहुत ज्यादा रहेगा। कैसी कंडीशन में? सीड डॉर्मेंसी की कंडीशन में, ठीक है। अच्छा, इसके बाद बात करें बीजों में सुसुप्तावस्था मुख्य रूप से जल की अपारगम्य, प्रकाश की सुसुप्तावस्था या गैस की अपारगम्य अवरोधों के कारण उत्पन्न होती है। यानी कारण क्या-क्या हो सकते हैं भाई, क्या कारण हो सकते हैं? सबसे ज्यादा जो कारण फेमस है वो तो यही कि पानी को, वाटर को अब्जॉर्ब ना कर पाए कोई सीड, ठीक है। तो पहला तो हो गया वाटर। वाटर अगर कोई सीड अब्जॉर्ब नहीं कर पाता है तो वो जर्मिनेट नहीं कर पाएगा, इसका मतलब वो सोता रहेगा, सुसुप्तावस्था में बना रहेगा। यानी इसे बोलते हैं जल की अपारगम्यता, जल आसानी से पार करके अंदर नहीं पहुंच पाया। दूसरा प्रकाश, लाइट उसको पर्याप्त नहीं प्राप्त हो रही तो लाइट के कारण भी सुसुप्तावस्था हो सकती है। और तीसरा हमारा कुछ गैसेस हमारी जो जरूरी होती हैं जर्मिनेशन के लिए वो भी अंदर नहीं एंटर कर पा रही, इस वजह से वो जो है हमारा सुसुप्तावस्था में रह सकता है, ठीक है।
अच्छा पढ़ लीजिए जरा। Dormancy is arrested in development of reversible rest period plant organ seed of any vegetative part. देखो या तो सीड का भी हो सकता है या किसी वेजिटेटिव पार्ट जिस, जिससे भी जर्मिनेट कराना है, जिसको सीड के रूप में आप यूज कर सकते हो, सब में सुसुप्तावस्था हो सकती है। The formation of dormant structure is commonly associated with the suspension of metabolic, synthetic और morphogenetic activities, association with the minimum physiological and minimum moisture content. Moisture content बहुत कम है, फिजियोलॉजिकल प्रोसेसेस बहुत कम हो रहे हैं, स्लो हो रहे हैं, इस कारण जो है। और हमने कहा during this period there is very poor और टोटल सस्पेंशन ऑफ रेस्पिरेशन, श्वसन बहुत कम हो जाएगा, एकदम रुक जाएगा, और रैदर एनारोबिक रेस्पिरेशन, या तो एनारोबिक रेस्पिरेशन होगा with the higher R Q value respiratory content, जहां पर बहुत ज्यादा रहेगा, आर क्यू वैल्यू बहुत ज्यादा रहेगी। ये बात मैंने आपको बता दी थी। इसके बाद अगर मैं बात करूं, dormancy is due to lack of inactivity of hydraulic enzymes, जो एंजाइम्स हैं वो नहीं पाए जा रहे हैं, तो पानी की कमी हो जा रही है, तो लाइट प्रॉपर नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, इन सब कारणों से जो है यहाँ पर आ, हो सकता है क्या, सीड डॉर्मेंसी, ठीक है। तो हमने कहा, इस पॉइंट को जरा समझें हम, हमने कहा सीड डॉर्मेंसी एक बायोकेमिकल कारण हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स जो है कि अक्रियाशीलता हो सकती है, ठीक है। यानी हमने कहा यहां पर सबसे बड़ा कारण और क्या हो सकता है, कारण क्या हो सकता है, हमने कहा कुछ एंजाइम्स हैं, कुछ एंजाइम्स हैं, या तो वो, या तो वो क्या हो, काम ना कर रहे हो, अक्रियाशील हो, इनएक्टिव हो, अक्रियाशील हो, या फिर वो कम मात्रा में पाए जाते हो। एंजाइम या तो काम नहीं कर रहे हैं या तो उनकी कमी है, ठीक है, कमी है या तो कम ज्यादा। अच्छा, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ कौन कौन से एग्जाम्पल आ, कौन कौन से एंजाइम्स आपके काम कर सकते हैं, हार्मोन्स कौन कौन से काम कर सकते हैं, that is gibberellin. Gibberellin जो हमारा एक हार्मोन है, जिबरेलिन हार्मोन हमारा जो है ये काम करता है सीड के जर्मिनेशन में। जिबरेलिन मुख्यतः अंकुरण कारक है, मुख्यतः जर्मिनेशन का कारक है। और जो हमारा खाद्य रिजर्व होता है, यानी कहने का मतलब है, देखो जब सीड को जर्मिनेट होना होता है, देखो ये सीड के वो बीज पत्र है, मान लो चने का बीज है ये हमारा, ठीक है, तो ये बीज पत्र होते हैं, यहाँ पर भोजन होता है, ठीक है, भोजन होता है। इसी भोजन का क्षय कर कर ही क्या होता है, धीरे धीरे अंकुरण होता है, ठीक है, इन्हीं बीज पत्रों से भोजन ले लेकर जर्मिनेशन को बढ़ाया जाता है। अब यहां पर एंजाइम काम करता है, वो काम करता है जिबरेलिन। अब जिबरेलिन ने काम करना बंद कर दिया तो क्या होगा, जर्मिनेशन आपका स्लो हो जाएगा या तो रुक जाएगा, ठीक है। इसके अलावा सेकंड काम आता है, सेकंड नंबर पे जो एंजाइम काम आता है, तो पहला काम हो गया जिबरेलिन का। दूसरा कौन सा एंजाइम काम आता है, दूसरा काम आता है साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन एंजाइम हमारा काम आता है। साइटोकाइनिन एंजाइम कैसे काम आता है, सेल प्रोलिफिकेशन यानी सेल को बड़ा अगर होना है, भाई सेल डिवीजन होगा, जर्मिनेशन तभी होगा जब सेल डिवीजन होगा। सेल डिवीजन होने के लिए साइटोकाइनिन एंजाइम चाहिए होता है, साइटोकाइनिन एंजाइम अगर काम नहीं करेगा तो सीड डॉर्मेंसी यहाँ पर बड़े पैमाने पर नजर आएगी। इसके अलावा जो हमारी रेड लाइट है जो 660 म्यू माइक्रोन तक पाई जाती है, उस लाइट में अंकुरण बढ़ता है। वहीं नीली लाइट अगर आ जाती है तो नीली लाइट हमारी जो है अंकुरण को रोक देती है। लाइट की अगर मैं बात करूं, मैंने यहाँ लाइट बताया था तो मैंने कहा लाइट में रेड लाइट क्या करती है, रेड लाइट कितने माइक्रोन तक पाई जाएगी, लगभग 660 म्यू माइक्रोन तक, 660 म्यू माइक्रोन तक हमारी पाई जाती है रेड लाइट। ठीक है, यहाँ पर बेस्ट जर्मिनेशन हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, बेस्ट जर्मिनेशन हो रहा है। वहीं जैसे ही लाइट क्या होती है, ब्लू लाइट होती है, ये हमारा कितने तक, 735 म्यू माइक्रोन तक हमारी 735 म्यू माइक्रोन ब्लू लाइट पाई जाती है। यहाँ पर जर्मिनेशन रुक जाता है, यहाँ पर जर्मिनेशन रुक जाता है। ठीक है, रुक जाता है। याद रखना, कौन सी लाइट में जर्मिनेशन अच्छा होगा, रेड लाइट में जर्मिनेशन अच्छा होगा। कौन सी लाइट में अच्छा नहीं होगा, तो ब्लू लाइट में अच्छा जर्मिनेशन नहीं हो पाता है। ठीक है, सारी चीजें मैंने आपको बता दी। इसके बाद dormancy can be broken artificially by various special treatment which may be grouped into two groups. अच्छा, जर्मिनेशन अगर बीज की सुषुप्तावस्था है तो ऐसा नहीं कि इसको तोड़ नहीं सकते, इसको आप आसानी से ब्रेक डाउन कर सकते हो। तो दो प्रकार के हम लोग इसको ब्रेक डाउन कर सकते हैं। पहला हम लोग अगर बात करें फिजिकल ट्रीटमेंट, दूसरा हम बात करेंगे केमिकल ट्रीटमेंट। पहला अगर फिजिकल की बात करें तो फिजिकल में हमने पांच मेथड बताए। पहला है हमारा हीट ट्रीटमेंट। क्या कर सकते हो आप, हीट ट्रीटमेंट कर सकते हो। 40 से 45 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर जो है हमारा डिफरेंट ड्यूरेशन में आप रख सकते हो, अलग अलग जो है अवधि के लिए। हर सीड का वो तो सीड के हिसाब से है कि इसको कितनी अवधि तक रखा है, टेम्परेचर आप 40 से 45 डिग्री सेल्सियस पर रख सकते हो। इसे हम लोग हीट ट्रीटमेंट कहेंगे। इससे हमारी जो है सुषुप्तावस्था ब्रेक हो जाएगी। लो टेम्परेचर ट्रीटमेंट हमारे तो हीट टेम्परेचर ट्रीटमेंट हो गया। लो टेम्परेचर ट्रीटमेंट हम लोग 2 से 8 डिग्री सेल्सियस 12 से 24 घंटे तक सीड को रखेंगे, but seed should be pre soaked for 36 hour before they are given the low. ठीक है, अच्छा, हमने कहा कि 2 से 8 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर, या 9 नहीं लिखा है, दे आर गिवन बस। अच्छा, हमने कहा 2 से 8 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर आपको 12 से 24 घंटे तक रखना है, यानी लगभग एक दिन पूरा रखना है आपको 2 से 8 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर, लो टेम्परेचर पर। लेकिन उससे पहले आपको कम से कम 36 घंटे तक बीज को क्या रखना है, पानी में भिगो कर रखना है। ठीक है, पानी में भिगो कर रखना है, याद रखना, नहीं तो क्या होगा, अगर इतने कम टेम्परेचर पर आप रखोगे तो बीज के अंदर जो आ, हमारा आ, पाया जाता है, जो भी क्या बोलते हैं उसको, मतलब जितनी भी हमारी जो सेल की हमारी प्रोटोप्लाज्म होती है वही टेम्प क्या कर जाएगी, जो है जम जाएगी, इसे बोलेंगे चिलिंग इंजरी, ठीक है, तो वो समस्या हो जाएगी। तो वो ना हो इसके लिए हमको क्या करना है, कम से कम 36 घंटे पहले हमको पानी में भिगो कर रखना है, फिर हम लोग उसको 2 से 8 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर रख लेंगे, ठीक है, 12 से 24 घंटे तक। अच्छा, अल्टरनेट हीटिंग और कूलिंग, मतलब थोड़ा सा पहले गर्म किए फिर ठंडा किए फिर गर्म किए फिर ठंडा किए, ये अल्टरनेट हीटिंग कूलिंग कर सकते हो, इससे सीड हमारा जो है डॉर्मेंसी ब्रेक हो जाएगी। अल्टरनेट ड्राइंग एंड वेटिंग, पहले गीला किए सुखाए, गीला किए सुखाए, ये इससे भी सुसुप्तावस्था तोड़ी जा सकती है। तो ये हमारे कुछ मेथड हैं जिनका आप यूज कर सकते हो, फिजिकल मेथड है। और इसके बाद exposure of 24 hours of water soaked seed to the red light for 1 to 2 hours at the 15 to 25 degree Celsius temperature. मैंने कहा 24 घंटे आपने पानी को पहले भिगो कर रखा, उसके बाद आप क्या करोगे, रेड लाइट में आप उसको 1 से 2 घंटे तक रख दोगे 15 से 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर मेंटेन करके, और सीड जर्मिनेट कर जाएगा आसानी से, ठीक है, क्योंकि रेड लाइट मैंने कहा था जर्मिनेशन के लिए बेहतर मानी जाती है, ब्लू लाइट जर्मिनेशन के लिए अच्छी नहीं मानी जाती है। डी हस्किंग, आप क्या करोगे, ऊपर का जो जो हमारा हस्क है, यानी कोई भी सीड है तो सीड के ऊपर जो हस्क पाया जाता है उसे आपने हटा दिया, ठीक है, रिमूवल ऑफ सीड कोट, आपने सीड कोट को जब हटा दिया, इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, स्कैरिफिकेशन बोलते हैं, स्कैरिफिकेशन बोलते हैं removal of seed coat, scarification कहलाता है। By rubbing make it permeable to water, ठीक है, और क्या करेंगे, हल्का सा घिस के पानी में हम लोग इसको रखेंगे, जिससे हमारा जो है ये आसानी से जर्मिनेट कर जाएगा। डिहस्किंग हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि भाई कुछ कुछ जैसे मान लो अरंड का सीड आप लोग देखे हो, कैस्टर देखे हो, कैस्टर देखो इसके ऊपर जो आवरण पाया जाता है कुछ ऐसा पाया जाता है ना, चितकबरा सा, और इसके ऊपर ऐसे बीज चोल पाया जाता है, ठीक है, चितकबरा चितकबरा रहता है, ठीक है। अब इसके ऊपर का आवरण ये बहुत ठोस होता है, ठीक है। अब अगर सीड को जर्मिनेट करना है तो भाई साहब क्या करना पड़ेगा, ये अगर रैप्चर हो जाए तो बहुत आसानी से सीड जर्मिनेट हो जाएगा, और इसी को हटाना यानी बीज आवरण को हटाना ही, सीड कोट को हटाना ही स्कैरिफिकेशन कहलाता है। स्कैरिफिकेशन के प्रोसेस से भी आप क्या कर सकते हो, सीड को जर्मिनेट करवाने में हेल्प कर सकते हो। अगर बीज में पानी एंटर नहीं कर पा रहा है और उसका वजह उसकी मोटी खोल है, सीड कोट है, तो सीड कोट को आप रैप्चर करके यानी तोड़कर आसानी से सीड को जर्मिनेट करने में हेल्प कर सकते हो आप, ठीक है। अच्छा, ये तो हमारे हो गए फिजिकल मेथड। इसके बाद अगर हम बात करें केमिकल मेथड्स की, तो केमिकल मेथड में हमारा इनऑर्गेनिक केमिकल्स हो सकते हैं और ऑर्गेनिक केमिकल हो सकते हैं। इनऑर्गेनिक केमिकल की अगर बात करें पहला, तो by acid treatment, dilute solution of H N O three, H C L O R H two S O four, ठीक है। कौन कौन सा आप यूज कर सकते हो, कितना, H N O three, H C L, H two S O four कितना यूज करना है आपको, 0.1 से 0.5% for different duration in in minutes, ठीक है। अच्छा, अलग अलग समय के लिए, विभिन्न अवधियों के लिए आप क्या कर सकते हो, डॉर्मेंसी ब्रेकर के तौर पर आ, जो हमारा एच एन ओ थ्री है, ठीक है, और एच सी एल है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, हाइड्रोसल्फ्यूरिक एसिड है, ठीक है। और ये हमारे जो एसिड्स हैं इनका आप यूज कर सकते हो, बहुत कम टाइम के लिए, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए इनका यूज किया जाता है सीड, सीड ट्रीटमेंट में। और ये हमारे एसिड ट्रीटमेंट से हम लोग जो है सीड की, जो हमारी डॉर्मेंसी है उसको ब्रेक कर सकते हैं। इसके बाद पोटेशियम नाइट्रेट का आप यूज कर सकते हो, के एन ओ थ्री का यूज कर सकते हो एक से तीन percent. Strongest and use immediate dormancy breaker after harvesting. बुआई के तुरंत बाद अगर आपको डॉर्मेंसी ब्रेक करना है तो आप बहुत आसानी से यूज कर सकते हो कौन सा हमारा पोटेशियम नाइट्रेट को एक से तीन परसेंट। या फिर हम लोग अमोनियम नाइट्रेट का भी यूज, यूज कर सकते हैं, N H four N O three है यहाँ पर, N H four N O three एक से तीन परसेंट। या फिर हमारा H two O two use कर सकते हो, एच थ्री बी ओ फोर का यूज कर सकते हो। ये हमारे सारे स्ट्रॉन्गेस्ट जो हमारे हैं इमीडिएट डॉर्मेंसी ब्रेकर हैं हमारे, तुरंत के तुरंत डॉर्मेंसी को ब्रेक कर देंगे, ठीक है। कटाई के तुरंत बाद अगर डॉर्मेंसी को ब्रेक करना है तो हम लोग पोटेशियम नाइट्रेट का यूज कर सकते हैं या अमोनियम नाइट्रेट का। गैसेस की अगर बात किया जाए तो डॉर्मेंसी में मैंने बताया था ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, तो आप ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ाकर जो है यहाँ पर रेस्पिरेटरी क्वांटिटी को कम कर देंगे, ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ जाएगी, तो इससे हमारा क्या होगा, इससे हमारा बीज आसानी से सुसुप्तावस्था जो हमारी है, डॉर्मेंसी है, हमारी ब्रेक हो जाएगी। सेकेंड, अब हम लोग बात करें ऑर्गेनिक केमिकल, इनऑर्गेनिक आपने देख लिया, अब आ जाओ ऑर्गेनिक केमिकल्स में कौन कौन से केमिकल यूज कर सकते हो। नॉन हार्मोनल में आप लोग थायोयूरिया यूज कर सकते हो और यूज कर सकते हो एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। नॉन हार्मोनल में थायोयूरिया और एस्कॉर्बिक एसिड का यूज कर सकते हो। हार्मोनल में कौन कौन सा यूज कर सकते हो, जिब्रेलिक एसिड यूज कर सकते हो नॉर्मली आप, ठीक है। एक से एक हजार पीपीएम के बीच में यूज करोगे जिब्रेलिक एसिड का डॉर्मेंसी ब्रेकर के तौर पर, commonly use hormone to the break dormancy. या फिर आप काइनेटिन का यूज कर सकते हो, एथिलीन का यूज कर सकते हो, एथेल सोल्यूशन हंड्रेड से थ्री हंड्रेड पीपीएम तक आप यूज कर सकते हो एथिलीन, ये हमारे डॉर्मेंसी ब्रेकर के तौर पे काम आते हैं। सर्वाधिक जो आपसे क्वेश्चन में आता है वो आता है थायोयूरिया, तो आप इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा, ठीक है। तो आपसे ये देखो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंस है वो पहला तो थायोयूरिया इंपॉर्टेंट है, एबीए भी इंपॉर्टेंट है, एब्सिसिक एसिड हम लोग डॉर्मेंसी ब्रेकर के तौर पे नॉन हार्मोनल के तौर पे यूज कर लेते हैं। कौन सा हार्मोन डॉर्मेंसी ब्रेकर के तौर पे यूज करते हैं, दैट इज जिब्रेलिक एसिड, ठीक है, जिब्रेलिक एसिड। इसके बाद अच्छा ये हो गया। इसके बाद अगर हम बात करें हार्मोन हो गया हमारा, अच्छा सीड ट्रीटमेंट, अच्छा कुछ हमारे प्रोसेसेस हैं जैसे डीह्यूमिफिकेशन आप कर सकते हो, removal of water vapour from the air in storage, silica gel most common desiccant use for chemical dehumification, humidifier. Humidification के लिए आप क्या कर सकते हो, वाटर वेपर को निकालना है, ठीक है, वाटर वेपर को सीड से निकालना है, ठीक है। और यहाँ पर सिलिका जेल का आप यूज कर सकते हो डी ह्यूमिडिफिकेशन के लिए, सिलिका जेल का यूज कर सकते हो। टेम्परिंग क्या है? Process of bringing grain और अदर प्रोडक्ट टू डिजायर्ड मॉइस्चर और टेम्परेचर और प्रोसेसिंग, ठीक है। जितना टेम्परेचर चाहिए, जितने मॉइस्चर चाहिए, उतनी उस मॉइस्चर लाने तक हम लोग टेम्परेचर को मेंटेन करेंगे अपने हिसाब से, ठीक है। यानी अगर मॉइस्चर उसमें कम हो गई है तो हम लोग क्या करेंगे, उसको सीड भिगो कर रखना है। अगर मॉइस्चर उसमें ज़्यादा है तो हम लोग उस हिसाब से टेम्परेचर को मेंटेन करके मॉइस्चर को नॉर्मल लाएंगे। Matrical is a heterogeneity the quality due to the location of the seed inflorescence different in the flower. अलग अलग फ्लावरिंग पैटर्न की अलग अलग जो है क्या है फ्लावरिंग पोजीशन होती है, इसे हम मैट्रिकल के नाम से जानते हैं। अच्छा, इंडियन सीड एक्ट का पास हुआ था 1966 में। सीड एक्ट की अगर बात करें तो 1966 में पास हुआ था और लागू कब हुआ है? उन्नीस सौ उनहत्तर में लागू हुआ है। इसके बारे में भी चर्चा करेंगे हम लोग लास्ट में, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें seed treatment, beside the breaking seed dormancy, भाई सीड डॉर्मेंसी तो आपने ब्रेक कर ली, लेकिन इसके अलावा भी एक काम आपको करना होता है, दैट इज सीड ट्रीटमेंट, क्योंकि अलग अलग पर्पजेस से, जैसे बहुत सारे हमारे सीड बॉर्न डिजीज हैं, सीड से होने वाले रोग हैं या सॉइल बॉर्न डिजीज हैं, इंसेक्ट पेस्ट में डैमेज करते हैं बहुत सारे, इन सब से अगर बचना है तो आपको सीड ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। To produce germi to promote germination, germination भी बढ़ जाए उससे, hasten the nitrogen fixation capacity बढ़ जाए, पल्सेज में दालों में नाइट्रोजन को फिक्स करने की कैपेसिटी बढ़ जाए, बुआई में आसानी हो जाए, इन सारे कारणों से हम लोग क्या करते हैं, बीज का शोधन करते हैं। एक फार्मूला आप लोग को बीज शोधन में हमेशा याद रखना है, ठीक है, एफ आई आर। कौन सा याद करना है? एफ आई आर, ठीक है। एफ आई आर हमारा एक क्रम है बीज के शोधन का, ठीक है, जो आप लोग हमेशा, हो सकता है बहुत सारे लोग पढ़े होंगे, कुछ लोग नहीं पढ़े होंगे, जिनके लिए पहली बार होगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग बस साथ में रहो, धीरे धीरे सारी चीजें हम आपको कवर कराएंगे। एफ आई आर का मतलब क्या है? सबसे पहली बार अगर बीज का आपको शोधन करना है तो हम लोग करेंगे किससे? फंजीसाइड से, ठीक है। क्रम पूछता है तो याद रखना, पहले फंजीसाइड है, फिर हम लोग उसके बाद अगर यूज करेंगे दैट इज इंसेक्टिसाइड का यूज कर लेंगे, और लास्टली हम लोग यूज करते हैं राइजोबियम। आप कहोगे राइजोबियम तो सिर्फ दालों में यूज करेंगे, तो भाई साहब राइजोबियम यहाँ पर राइजोबियम को ही प्रेजेंट नहीं कर रहा है, रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है। <coughs> कोई भी बायो फर्टिलाइजर यहाँ पर, जैसे अगर आप यूज करते हो गेहूं का, गेहूं का भी शोधन कर रहे हो तो फंजीसाइड इंसेक्टिसाइड के बाद एजोटोबैक्टर यूज कर लोगे, ठीक है। सोरघम कर रहे हो तो एजोस्पाइरिलम कर लोगे, यानी बायो फर्टिलाइजर कोई भी हम यूज कर लेंगे। ये हमारा क्रम होता है किसका, सीड के ट्रीटमेंट का, ठीक है।
Treatment for disease and insect control अगर देखा जाए तो फिजिकल ट्रीटमेंट्स हमारे कई सारे हो सकते हैं। जैसे पहला हमारा है hot water treatment. Hot water treatment में क्या करते हैं, seed are kept in hot water to certain temperature for the certain period. कुछ समय के लिए हम लोग कुछ गर्म टेम्परेचर में, लगभग हम लोग चौवन डिग्री सेल्सियस यूज करते हैं मान के चलो लूज स्मट के लिए, ठीक है, चौवन डिग्री सेल्सियस एक बेहतर माना जाता है। अलग अलग उसका हम खैर अलग अलग लिख दिए हैं इसीलिए आपको तैयार भी हो जाए। यानी कुछ जो हमारा पानी में, गर्म पानी में हम लोग क्या करेंगे, बीज को भिगो कर रखेंगे, जिससे हमारा बीज में कई सारे रोग ना लग पाए, सीड बॉर्न डिजीज हमारे बेसिकली ना लग पाए। जैसे हम लोग अगर बात करें लूज स्मट ऑफ व्हीट हो चाहे लूज स्मट ऑफ बार्ले हो, इन दोनों के लिए लगभग चौवन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर्याप्त रहता है। व्हीट में हम लोग दस मिनट तक भिगो कर रखते हैं और बार्ले में हम लोग तेरह मिनट तक भिगो कर रखते हैं चौवन डिग्री सेल्सियस में, ठीक है। इसके अलावा अल्टरनेरिया ब्लाइट हमारा जो है इसमें व्हीट में, अल्टरनेरिया ब्लाइट हमारा व्हीट में लगता है, अड़तीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर तक दस मिनट तक हम लोग रखेंगे इसको, ठीक है। लीफ स्पॉट ऑफ तिल, ठीक है, तिल में अगर लीफ स्पॉट है तो चौवन डिग्री सेल्सियस रखेंगे लगभग एक घंटे तक तो तिल को भिगोकर, तो हमारा ये जो है क्या होगा, ये डिजीज इसमें नहीं लगेंगे अगर हम इस तरीके से बीज का शोधन कर लेते हैं व्हीट, बार्ले या तिल का, ठीक है। अच्छा, इसके बाद अगर मैं बात करूं solar treatment, after soaking the seed in the water for some hours, कुछ घंटे तक आपने बीज को पानी में भिगो कर रख दिया, उसके बाद क्या करोगे, seed are dried in scorching sun, भाई साहब धूप में आप उसको आसानी से सुखाओ, मंथ ऑफ मई जून, मई जून की गर्मी में, by keeping on cemented floor, cemented फर्श पर या फिर मेटल सीट पर आपने उनको फैला दिया, ठीक है। पानी में पहले कुछ घंटे तक भिगो कर रखा था, उसके बाद आपने क्या किया, धूप में फैला दिया, और इससे क्या होगा, लूज स्मट व्हीट या बार्ले का आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है। Loose smut of wheat and barley आसानी से आप कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। किस मेथड से, सोलर ट्रीटमेंट से, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें केमिकल ट्रीटमेंट में, डिफरेंट फंजीसाइड का यूज कर सकते हो, जैसे एग्रोशान यूज कर सकते हो, सेरेसान यूज कर सकते हो, कैप्टान, थीरम, इन सब का यूज कर सकते हो। जो मैंने पहले बताया था एफ आई आर, तो आपने क्या कहा था, फंजीसाइड सबसे पहले। फिर इसके बाद सीड एनाकुलम इन लेग्यूम्स, बहुत सारे राइजोबियम अलग अलग सब में पाए जाते हैं लेग्यूम्स में, सीड एनाकुलम उसमें हम लोग तैयार करते हैं और राइजोबियम कल्चर का यूज करते हैं, और इससे हमारा जो है उसकी नाइट्रोजन को ग्रहण करने की क्षमता बढ़ जाती है हर दलहनी फसल की, ठीक है। इसके बाद हमारी कुछ स्पेसिफिक टेक्निक्स हैं, जैसे सीड प्लॉट टेक्निक हमारी किसमें अपनाई जाती है, सीड प्लॉट टेक्निक आलू में अपनाई जाती है। किसने खोजी थी सबसे पहली बार, पुष्कर नाथ ने खोजी थी, पूछा जाता है आपसे किसने खोजी थी सीड प्लॉट टेक्निक, पुष्कर नाथ ने खोजी थी, ठीक है।
उद्देश्य क्या है? वायरस फ्री पोटैटो पैदा करना भाई साहब इसका उद्देश्य है। Produce seed free from virus, Y A X S, यानी हर तरीके का वायरस जो है इसमें चार प्रकार के वायरसेस लगते हैं, चारों प्रकार के वायरस इसमें नहीं लगेंगे। और ये चारों वायरस ट्रांसमिट किसके द्वारा होते हैं? एफिड के द्वारा ट्रांसमिट होने वाले वायरस होते हैं। एफिड पॉपुलेशन अगर बात किया जाए तो कम पाई जाती है हिली एरियाज में, अप्रैल से अगस्त के बीच में हिल्स में यानी पहाड़ी क्षेत्रों में कम पाई जाएगी। और प्लेन्स में अगर पूछा जाए तो अक्टूबर से जनवरी के बीच में जो है ये एफिड्स कम पाए जाते हैं। ठीक है, न्यूक्लियर सीड ऑफ पोटैटो की अगर बात किया जाए, न्यूक्लियर सीड ऑफ पोटैटो ये हमारा जो है हिल एरियाज में ये भी तैयार किया जाता है अप्रैल से अगस्त के बीच में, क्योंकि इस समय एफिड नहीं लग रहा है तो उस समय हम लोग हिल एरियाज में तैयार कर लेंगे, हिल एरियाज में हम लोग बुआई कर लेंगे और उसके बाद कोल्ड स्टोरेज में रख लेंगे और अक्टूबर में आकर हम लोग प्लेन एरियाज में अपने यहाँ भी बुआई कर लेंगे। ठीक है, इससे हमारा जो है न्यूक्लियर सीड, न्यूक्लियर सीड देखो क्या होता है, न्यूक्लियर सीड मतलब ये हमारा जो मेन पॉइंट है जहां से सीड आपका निकल रहा है बीज, उसी को आपने रखा है, इसे हम न्यूक्लियर सीड कहते हैं। ठीक है, इसमें हम लोग सिर्फ 100 ग्राम बीज से एक हेक्टेयर में बुआई कर देते हैं, न्यूक्लियर सीड की बुआई जब करते हैं। ठीक है, start with the disease free seed soak stocks, तो पहले तो डिजीज फ्री हो जाएगा। तो हमने जब क्या किया, अप्रैल से अगस्त में हमने कहा हिल एरियाज में तैयार किया इसको, इसका मतलब वहां पर एफिड नहीं लग रहा था, इसका मतलब वायरस का अटैक तो पहले नहीं हुआ। सीड सुटेबल लोकेशन, फिर अच्छी लोकेशन पर आपने जाकर उसको रखा, एफिड फ्री, क्रॉप ग्रोथ में भी एफिड फ्री रहना है। Adopt land isolation and other requirement certified production, आप क्या करोगे, लैंड आइसोलेशन आप बना के रखोगे जिससे हमारा अच्छा सीड तैयार हो पाए। Roguing and inspection of crop, आप क्या करोगे, इंस्पेक्शन करना है क्रॉप का, देख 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 रेख करनी है, और कोई भी डिजीज वाला प्लांट मिलता है आपको पॉपुलेशन में तो उसको उखाड़ कर क्या करना है, दफना देना है जाके, तो रोगिंग इसे बोलते हैं, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, रोगिंग बोलते हैं। ठीक है, तो इन सब प्रक्रियाओं से आप जो है क्या न्यूक्लियर सीड पोटैटो का प्रोड्यूस कर सकते हो। गुड क्रॉप मैनेजमेंट में आप क्या कर सकते हो, अच्छा क्रॉप मैनेजमेंट अगर आपको करना है तो क्या करोगे, टाइमली प्लांटिंग करो। आलू की प्लांटिंग कब करनी है, फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में। Raising the crop on not too rich soil, no judici no judicious manuring and heavy fertilizer, ना बहुत ज़्यादा मैन्योरिंग करो, ना बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर यूज करो। बहुत अच्छी सॉइल में उगाना भी बहुत अच्छी चीज़ नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आप नॉर्मल सॉइल में आसानी से उगा सकते हो। Seed are planted closely, use for pre sprouted tubers, ठीक है, जो हमारे प्री स्प्राउटेड ट्यूबर्स हल्के से जर्मिनेट हो गए उन्हीं ट्यूबर्स का यूज कर रहे हैं हम लोग बुआई के तौर पे। Restricted irrigation after the crop has been tuberized well with the hold irrigation 10 to 15 days before, restrict the irrigation by middle of December and gradually by end of December। ठीक है, कह रहा देखो जब जर्मिनेशन हमारा ट्यूबर, ट्यूबर, ट्यूबर फॉर्मेशन हो गया है अच्छे से आलू में, तो उसके बाद आपको सिंचाई की कोई आवश्यकता नहीं है। और सिंचाई 10 से 15 दिन पूर्व ही इसके बंद कर देनी चाहिए ट्यूबर फॉर्मेशन के। दिसंबर के मध्य में सिंचाई को सीमित कर रखना है, दिसंबर के अंत तक आते आते आपको बंद कर देना है, ठीक है। यानी दिसंबर मिडिल में आपको धीरे धीरे कम करते जाना है और दिसंबर लास्ट तक आते आते सिंचाई को बंद कर देना है। Haulms should be dried up to the middle of January. जनवरी के लास्ट तक आते आते आपके जो हल्म्स ऊपर निकले हुए यानी प्लांट हैं वो क्या होंगे, वो सूख जाने चाहिए। अगर वो नहीं सूखे हैं तो आप डिहाल्मिंग करके उनको कट कर दोगे ना तो उससे वो धीरे धीरे सूख जाएंगे, ठीक है। एफिड अटैक नहीं कर पाएंगे एंड ऑफ जनवरी में भी, ठीक है। इसके अलावा tuber are allowed to remain in the soil up to the end of February और the early March. Early March तक ट्यूबर्स को बने रहने देना है मिट्टी में। मे बी स्प्रेड, आप हल्का फुल्का अगर चाहो तो जो है इनको आसानी से इनकी स्किन को मोटा होने देना है। तो उस ऊपर का जो डीहल्मिंग प्रोसेस हमने आपको बताया है, नहीं बताया, देखो ये आलू नीचे लगा है, ठीक है, आलू का प्लांट ऊपर आपको पत्तियां नजर आ रही होंगे, ऐसा कुछ। आप क्या करोगे, यहां से आलू के प्लांट को कट कर दोगे। क्या कर दोगे, कट कर दोगे। कट कर देने से क्या होगा, ये सूख जाएगा ऊपर वाला पौधा पूरा, जब जड़ से इसका कनेक्शन कट गया है। और नीचे जो हमारा आलू होगा जिसकी ऊपर वाली परत यानी जो छिकला है वो बहुत पतला है, वो धीरे धीरे क्या होगा, मोटा होना स्टार्ट हो जाएगा। और इसी प्रोसेस को हम डिहल्मिंग बोलते हैं। इसी वजह से किया जाता है कि हमारा खुदाई के समय नुकसान ना हो। Tubers are harvested, graded and kept into the cold storage to serve as the seed to the next year's commercial crop. अगली कॉमर्शियल क्रॉप के लिए हम लोग इसको सीड के रूप में यूज कर सकते हैं। 1 hectare seed crop produce enough for 10 to 15 hectare commercial crop. यानी एक हेक्टेयर में अगर आपने बीज तैयार कर लिया तो 10 से 15 हेक्टेयर क्रॉप के लिए आपको क्या हो जाएगा, उत्पादन के लिए आपके पास बीज हो जाएगा, ठीक है। लगभग 10 गुना आपने बीज तैयार कर लिया, 10 से 15 गुना, ठीक है। अच्छा, इसके बाद नेशनल सीड कॉर्पोरेशन एनएससी कब हुआ था, नेशनल सीड कॉर्पोरेशन कब बना था, 1963 में। यही आपसे पूछा जाता है, एनएससी नेशनल सीड कॉर्पोरेशन कब बना था, 1963 में बना था। सीड इंडस्ट्री इंडिया में बढ़ावा देने के लिए बनाया गया था और to produce supply and foundation seed of various crop, ठीक है, to produce supply foundation seed and various crops, ठीक है। अच्छा, इसके बाद अगर बात करें स्टेट सीड कॉर्पोरेशन हमारे बनाए गए अलग अलग स्टेट्स में, ठीक है, अलग अलग स्टेट्स में स्टेट सीड कॉर्पोरेशन बनाए गए जिससे हमारा जो है सीड को और अच्छे से तैयार किया जा सके। SSCs are chiefly concerned with the production of supply of certified seed, certified seed को प्रोड्यूस करने के लिए, to reduce the workload of NSC, NSC का काम कम हो जाए इसके लिए काम करते हैं ये लोग, ठीक है। और पंतनगर में हमारा तराई डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन पहले तैयार किया गया था, टीडीसी बनाया गया था, उसके बाद धीरे धीरे एसएससीज बनाए जाने लगे। स्टेट सीड सर्टिफिकेशन एजेंसीज हमारी कई सारी बनाई गई हैं, जो जो नॉर्मल सीड आप लोग तैयार कर रहे हो उसको वो लोग, वो एजेंसीज, कई सारी यूनिवर्सिटी जो सीड तैयार करती हैं उनको सब कौन सर्टिफाई करेगा, इसके लिए स्टेट सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी बनाई गई है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात किया जाए सीड एक्ट की, तो सीड एक्ट हमारा कब तैयार हुआ था, सीड एक्ट बना था 1966 में, 29 दिसंबर सन 1966 को हमारा ये बनकर तैयार हुआ, ठीक है।
और the seed rules were noticed in, seed rule हमारा कब नोटिस किया गया? उन्नीस सौ अड़सठ में। सीड एक्ट उन्नीस सौ छियासठ में आया, सीड रूल हमारा आया उन्नीस सौ अड़सठ में। और हमारा ये सीड एक्ट लागू कब हुआ, इन्फोर्स कब हुआ? That is to अक्टूबर 1969, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर को हमारा ये लागू हो गया था, ठीक है। Seed was declared in the essential commodity, seed को हम लोग ने आवश्यक एक कमोडिटी के रूप में मान्यता दी। एसेंशियल कमोडिटी एक्ट 1955 के तहत सीड को हमने क्या किया, एक एसेंशियल कमोडिटी के रूप में मान्यता दे दी, ठीक है। ये हमारा सीड टेक आज से खत्म हो गया है। कल हम लोग जो है वीड प्रॉब्लम्स में एंटर करेंगे। वीड प्रॉब्लम्स दो दिन का जहां तक क्लास होगा या तीन दिन का में भी, क्योंकि वीड प्रॉब्लम थोड़ा सा बड़ा अगर होगा तो तीन दिन में आपका आसानी से खत्म हो जाएगा, ठीक है। लाइन बाय लाइन आपको पढ़ना नहीं है, जितना इंपॉर्टेंट है उसी पोर्शन को कवर करते हुए हम लोग चलेंगे। वैकेंसीज धड़ाधड़ आपकी आ ही रही हैं, तो थोड़ा सा आप लोग लग के एकदम तैयारी कर लो अभी, ठीक है। और बिहार वाली वैकेंसी आ गई है, मतलब वैकेंसी नहीं आई है, नोटिफिकेशन आ गया, सिलेबस आप लोगों ने देख लिया होगा। चार सौ नंबर का उसमें आपको जो है एग्रीकल्चर देखने को मिलेगा और सौ नंबर का हिंदी और सौ नंबर का जीएस, ठीक है। तो आप लोग एकदम फोकस रहे हो, चार सौ नंबर एग्रीकल्चर है तो बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए, अच्छी खासी वैकेंसी है, ठीक है। तो लग जाओ सब लोग तैयारी में और हम लोग फिर मिलेंगे कल इसी समय।